हमारी चर्चा का विषय है गुणोत्तर अनुक्रम, Geometric sequences. ये ऐसे अनुक्रम होते हैं जहाँ आरंभ किसी एक संख्या से करते हैं और फिर आगे की संख्याएँ क्रमशः पिछले पद में किसी समान संख्या का गुणनफल होती हैं। थोड़ा स्पष्ट करता हूँ, हम गुणा करते हैं ए को आर से, हमें मिलेगा ए आर। तीसरे पद के लिए दूसरे पद को गुणा करेंगे आर से, तो यहाँ हमें मिलेगा, यहाँ मिलेगा ए, यहाँ रंग बदलता हूँ, हमें मिलता है ए आर का वर्ग। इसे गुणा करेंगे आर से तो मिलेगा ए आर की घात तीन, और इसी प्रकार आगे तक जा सकते हैं। और यही विधि है इसे दर्शाने की, ये है एक अपरिमित गुणोत्तर श्रेणी। और हम इसी तरह आगे और आगे जा सकते हैं। बहुत सी विधियाँ हैं इसे दर्शाने की स्पष्टता। हम यहाँ कह सकते हैं हमारी श्रेणी है ए सब एन, आरंभ है इसका पहले पद से, जाती है अनंत तक। तो ए सब एन विद, यहाँ पर देखिए हर पद में ए है, तो ये हो जाएगा ए गुणा आर. यहाँ पर आप इसे लिख दें ए गुणा आर की घात शून्य, यहाँ पर एक है, दूसरा पद है ए आर की घात एक, तीसरा पद है ए गुणा आर की घात दो। तो ऐसा स्पष्ट है कि एनवा पद होगा ए गुणा आर की घात एन घटा एक, एन घटा एक। आप इसे प्रमाणित कर सकते हैं। यदि आपको चाहिए दूसरा पद तो ये होगा ए गुणा आर की घात दो घटा एक, अर्थात ए गुणा आर घात एक। ये था स्पष्ट परिभाषित करना। आप इसे आवर्ती रूप में भी परिभाषित कर सकते हैं। आप देखिए ए सब एन, जहाँ एन बराबर एक से अनंत, विद विद ए सब एक बराबर ए, जो कि आधार है, ए सब एक बराबर ए, ए आर शून्य का अर्थ है ए, जहाँ जहाँ एन बराबर एक है, हम कह सकते हैं ए, हमें यह सब दोबारा लिखना होगा ताकि स्पष्ट हो जाए। ए सब एक बराबर है ए, और फिर हम कह सकते हैं ए सब एन बराबर है इसके पिछले पद ए सब एन घटा एक गुणा आर, जहाँ एन अधिक अथवा बराबर दो है, क्योंकि यहाँ हमारा पहला पद है केवल ए, ए आर घात शून्य बराबर ए होगा, और आगे के क्रमशः सभी पद अपने से पिछले पद में आर की गुणा होंगे, जैसा हमने यहाँ किया। तो आइए देखते हैं कुछ गुणोत्तर श्रेणियां। हम एक गुणोत्तर श्रेणी लेते हैं, हम लेते हैं A sub N, A sub N, N बराबर है एक से अनंत, तथा ए सब एन बराबर है, मान लीजिए हमारा पहला पद है, पहला पद बराबर बीस है, और फिर आर, अर्थात सार्वनुपात, वो संख्या जिससे हम गुणा करते हैं अगला पद पाने के लिए। मान लीजिए ये है एक बटा दो, एक बटा दो, घात n घटा एक। तो इस श्रेणी को कैसे व्यक्त करेंगे? देखते हैं, पहला पद है 20 यदि n है एक तो ये हो जाएगा एक बटा दो की घात शून्य तो ये हो जाएगा एक और ये गुणा बीस। तो पहला पद होगा बीस और फिर हर बार हम गुणा करेंगे एक से, अगला पद पाने के लिए इसे हम गुणा करेंगे एक बटा दो से। बीस गुणा एक बटा दो होगा दस दस गुणा एक बटा दो है पाँच पाँच गुणा एक बटा दो होगा दो दशमलव पाँच। मैं इसे पाँच बटा दो लिखता हूँ, पाँच बटा दो गुणा एक बटा दो होगा पाँच बटा चार। और इसी प्रकार आगे बढ़ते रहेंगे। ये है एक गुणोत्तर गुणोत्तर श्रेणी। अब मैं आपको एक अन्य श्रेणी दिखाऊँगा, बताइए कि क्या वो गुणोत्तर है। तो आरंभ करते हैं, एक और फिर यहाँ है दो, फिर यहाँ लिखा छह। अब थोड़ा सोचने दीजिए यहाँ क्या लिखूं। चलिए यहाँ लिखते हैं चौबीस। चौबीस, मैं यहाँ लिखता हूँ एक सौ बीस और इसी प्रकार आगे तक जा सकते हैं। क्या ये एक गुणोत्तर श्रेणी है? देखते हैं कि क्या हो रहा है यहाँ। एक से दो तक जाने में हमने गुणा किया दो से, दो से छह जाने के लिए मैंने गुणा किया तीन से, छह से चौबीस तक जाने के लिए मैंने गुणा किया गुणा किया चार से। तो यहाँ हमने स्थिर मान से गुणा नहीं किया और आपको तो गुणोत्तर श्रेणी में एक स्थिर मान से गुणा करना होता है, परंतु यहाँ हम पृथक पृथक मानों से गुणा कर रहे हैं। तो इस श्रेणी का जो मैंने अभी अभी यहाँ बनाकर लिखी उसका रूप है, ये है मेरा पहला पद और फिर दूसरा पद है दो गुणा दो गुणा पहला पद, हमारा तीसरा पद है तीन गुणा दूसरा पद, तो तीन गुणा दो गुणा ए, चौथा पद है चार गुणा तीसरा पद, तो चार गुणा तीन गुणा दो गुणा ए, और इसी प्रकार हम आगे तक जा सकते हैं। तो ये श्रेणी, ये श्रेणी जो कि गुणोत्तर श्रेणी नहीं है, हम इसे फिर भी स्पष्ट रूप से परिभाषित तो कर ही सकते हैं। हम लिखेंगे कि ए सब एन, जहाँ एन बराबर एक से अनंत तक है, विद ए सब एन बराबर है, हम चौथे पद को देखते हैं जहाँ ये गुणांक गुणा हो रहे हैं ए से। यदि हम यहाँ यदि इस संख्या को लें तो पाएँगे कि ए बराबर है एक, तो ये हो गया एक, ये दो गुणा एक, ये तीन गुणा दो गुणा एक, ये यहाँ चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। तो ए सब एन बराबर होगा, ये बराबर होगा एन, एन क्रम गुणित ये, ये जो यहाँ है, जो कि एक गुणोत्तर श्रेणी नहीं है, व्यक्त करती है इस दर्शाई गई श्रेणी को। कुछ अभ्यास करने के लिए हमने इसे यहाँ स्पष्ट रूप से व्यक्त किया है। हम इसे आवर्ती रूप में भी व्यक्त कर सकते हैं। हम ये भी कह सकते हैं, सफेद रंग लेता हूँ, हम ये भी कह सकते हैं कि ए सब एन, ए सब एन, जहाँ एन बराबर एक से अनंत तक है, विद ए सब एक या कुछ भी, ए सब एक बराबर एक जो कि हमारा पहला पद है, इसका अगला पद होगा इसके पिछले पद का गुणा n, तो दूसरा पद होगा इससे पहले पद का गुणा दो, तो nवां पद होगा इससे पहले का पद गुणा n। तो ये दूसरी उचित विधि है इसे परिभाषित करने की।